आपका स्वागत है StudyClick पर और शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
चलिए Solar Cycle 25 को भी समझते हैं। Sun has started new solar cycle. NASA और National Oceanic and Atmospheric Administration ने अनाउंस किया है न्यू Solar Cycle, जिसको Solar Cycle 25 कहते हैं, उसके बारे में। और ये जो Solar Cycle 25 है ये दिसंबर 2019 में स्टार्ट हो गया है। तो की फाइंडिंग्स क्या है उसको देख लीजिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सन जो है एक ह्यूज बॉल है किसका, इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड हॉट गैस। और ये जो चार्ज गैस होता है यही एक पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड के जनरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और सन के मैग्नेटिक फील्ड का एक साइकिल चलता है जिसको Solar Cycle कहते हैं। तो ये जो Solar Cycle है एवरी 11 ईयर्स और सो पे कंप्लीटली फ्लिप हो जाता है। मतलब सन का जो नॉर्थ और साउथ पोल्स हैं वो स्विच कर जाते हैं, नॉर्थ साउथ हो जाता है, साउथ नॉर्थ हो जाता है। और साइंटिस्ट कैसे ट्रैक करते हैं Solar Cycle को, वो सन स्पॉट को यूज करके Solar Cycle को ट्रैक करते हैं। और सन स्पॉट क्या है, यह एरिया है जहाँ पे सन डार्क अपीयर होता है, डार्क दिखता है। और ये जो सन स्पॉट होते हैं ये रिलेटिवली कूलर होते हैं कंपेयर टू सराउंडिंग पार्ट्स। तो Solar Cycle का जो बिगिनिंग होता है उसको कैसे डिटरमाइन किया जाता है, वो इस बात से डिटरमाइन किया जाता है कि सन पे कम से कम सन स्पॉट्स हो, मतलब लीस्ट सन स्पॉट्स हो, और इसको Solar Minimum कहते हैं। और समय के साथ सोलर एक्टिविटी की वजह से इन सन स्पॉट्स का नंबर बढ़ता रहता है। और Solar Cycle के दौरान सन पे जायंट इरप्शन होता है, जैसे सोलर फ्लेयर्स होते हैं और सोलर के जो कोरोनल मास इजेक्शंस भी इंक्रीज होते रहते हैं। और ये जो सोलर फ्लेयर्स या इरप्शंस हैं इनका मेजर इफेक्ट होता है इस पे रेडियो कम्युनिकेशन पे, जीपीएस कनेक्टिविटी पे, पावर ग्रिड्स और सैटेलाइट्स पे। तो Solar Cycle का एनालिसिस साइंटिस्ट इसलिए करते हैं कि वो हमारे रेडियो कम्युनिकेशन, सैटेलाइट्स, जीपीएस इन सबको अफेक्ट करता है। तो इसीलिए Solar Cycle के बारे में एनालिसिस किया जाता है।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें StudyClick को। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।